नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का PK advance psycho YouTube channel पर। प्रतिदिन की तरह आज भी हम एक प्रश्नोत्तरी लेकर आए हैं शिक्षण विधि और मनोविज्ञान से संबंधित प्रश्नों की, और शाम 6 से 7 हम लाइव क्लास लेते हैं। तो अभी तक अगर चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों को शेयर करें। चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं अपनी प्रश्नोत्तरी को। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आप देखें। प्रश्न है, कक्षा में पढ़ाते समय उद्दीपनों में परिवर्तन करने से होता है। कक्षा में पढ़ाते समय जब उद्दीपनों में परिवर्तन करते हैं तो उससे क्या होता है? ध्यान आकर्षण होता है, ध्यान केंद्रीकरण होता है, ध्यान निर्चरण होता है, या सभी होता है। तो आपको यहाँ पर बताना है कि इनमें से क्या होता है। तो ध्यान आकर्षण भी होता है, ध्यान केंद्रीकरण भी होता है, ध्यान निर्चरण भी होता है। तो यहाँ पर आंसर क्या जाएगा? नंबर 4 इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि उद्दीपन परिवर्तन हाव भावों को प्रदर्शित करते हैं जिसके माध्यम से बालकों का ध्यान आकर्षण अर्थात एक जगह केंद्रित होता है, अर्थात और निर्चरण से तात्पर्य है कि अन्यत्र स्थान पर नहीं, अन्यत्र जगह पर, अन्यत्र विषय पर नहीं जाता है। तो उक्त सभी इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप आपकी स्क्रीन पर देखें। विद्यार्थियों में मानचित्र को पढ़ने से जो व्यवहारिक परिवर्तन होता है वह निम्न में से संबंधित है। प्रश्न क्या है? विद्यार्थियों से मानचित्र को पढ़ने से, विद्यार्थियों में मानचित्र को पढ़ने से जो व्यवहारिक परिवर्तन उत्पन्न होता है, कौन सा परिवर्तन व्यवहारिक परिवर्तन होता है, वह निम्न में से किससे संबंधित है? अर्थ उपयोगी, ज्ञान उपयोगी, अवबोध या सांस्कृतिक। तो आपको ध्यान रखना है, इसमें आंसर आएगा नंबर 3। किससे संबंधित होता है? वो अवबोध से संबंधित होता है, अर्थात बालकों को मानचित्र देखने से उसकी समझ उसमें विकसित होती है। तो अगले प्रश्न की चर्चा करें। नंबर चौथा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, सामाजिक ज्ञान शिक्षक की सबसे महत्वपूर्ण योग्यता है। कौन सी योग्यता है? देखिए, विषय का ज्ञान है, शिक्षण पद्धति का ज्ञान है, सहायक सामग्री उपयोग है, सामाजिक सक्रियता है। तो भाई सामाजिक ज्ञान का शिक्षक है तो निश्चित रूप से सामाजिक सक्रियता उसमें होनी परम आवश्यक है, नहीं तो वह सामाजिक विज्ञान का अध्ययन नहीं हमें करा सकता। तो सबसे महत्वपूर्ण पूछा है तो सबसे महत्वपूर्ण इसमें कौन सा है? सामाजिक सक्रियता। अगला प्रश्न, बालक में सर्वांगीण विकास हेतु आवश्यक है शिक्षक के साथ सहगामी क्रियाएं, सांस्कृतिक ज्ञान, सांस्कृतिक कार्यक्रम या खेलकूद। तो सर्वांगीण विकास हेतु क्या उपयोगी है? तो शिक्षण के साथ सहगामी क्रियाएं, सांस्कृतिक ज्ञान, सांस्कृतिक कार्यक्रम और खेलकूद। तो यहाँ पर मित्रों आप सभी को पता है आंसर क्या आएगा, नंबर 1, क्योंकि शिक्षण के साथ साथ जब बालक सहगामी क्रियाएं करेगा तो निश्चित रूप से उसका सर्वांगीण विकास होगा। सहगामी क्रियाओं के अंतर्गत बालक के शिक्षण के अतिरिक्त जो खेलकूद हैं, अन्य सांस्कृतिक प्रोग्राम हैं, उनसे संबंधित सभी क्रियाएं आती हैं सहगामी क्रियाओं के अंतर्गत। तो इस पर राइट आंसर क्या होगा? 1। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें मित्रों। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, निम्नलिखित में से क्या एक व्याख्यान की उपयोगिता है? निम्नलिखित में से क्या किसकी उपयोगिता पूछ रहा है? यहाँ पर व्याख्यान की उपयोगिता पूछ रहा है। तो देखो, व्याख्यान में समय का अपव्यय होता है, नहीं, ये तो बिल्कुल उसकी उपयोगिता नहीं है। व्याख्यान में स्पष्टीकरण का महत्वपूर्ण स्थान होता है। कक्षा कक्ष में व्याख्यान के दौरान गुटबाजी होने की संभावना रहती है। व्याख्यान सहभागी सिद्धांत का पालन पूर्णतः नहीं करता है। तो मित्रों यहाँ पर स्पष्ट रूप से क्या सही है? नंबर 2, क्योंकि जब भी व्याख्यान शिक्षक देता है तो निश्चित रूप से किसी विषय वस्तु क्या करता है, वो स्पष्ट करता है। तो यहाँ से उपयोगी पूछा है तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नंबर 2 इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, सातवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। चैनल को आप लाइक करते रहें, शेयर अपने मित्रों को ज़्यादा से ज़्यादा करें। क्या है? कक्षा का प्रतिभाशाली छात्र कुसंगत में पढ़कर बिगड़ रहा है। किस में पड़ गया भैया? वो कुसंगति में पड़ गया है और उसके कारण वो बिगड़ रहा है। अध्यापक के रूप में आपका कर्तव्य होगा उसके माता पिता से मिलेंगे आप, उसकी उपेक्षा करेंगे, उसे विश्वास में लेकर समझाएंगे, उसे बुलाकर डांटेंगे। तो यहाँ पर जो पॉजिटिव आंसर है वो कौन सा है? नंबर 3। भाई कुसंगति में बालक पड़ गया, बुरी आदतों को, बुरी लोगों के साथ में रहने लग गया है, तो अध्यापक के रूप में आप क्या करेंगे कि उसमें पहले सबसे पहले तो उसे क्या करेंगे, विश्वास में लेंगे और उसके बाद में उसे समझाएंगे कि ये आप जिस कुसंगति में पढ़ रहे हैं ये बेकार है, आपका भविष्य खराब कर सकती है। इस तरह से शिक्षक उसको समझाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर 8वां आ चुका है। क्या कह रहा है 8वां प्रश्न देख लें एक बार। कक्षा में अलग थलग बैठने वाले विद्यार्थी के लिए आप क्या करेंगे? अर्थात जो विद्यार्थी कक्षा में कैसे बैठा है, अलग अलग बैठा है, अकेला बैठा है, ऐसे विद्यार्थियों के लिए आप क्या करेंगे? तो आप उसे जिम्मेदारी का कार्य सौंपेंगे, सामूहिक गतिविधियों में भाग लेने को कहेंगे, उसे आगे बैठाएंगे या कक्षा में उससे प्रश्न पूछेंगे। तो यहाँ पर राइट आंसर इसका हो जाएगा नंबर 2, क्योंकि जब बालक सामूहिक गतिविधियों में भाग लेगा तो वह अलग थलग बैठने की जो उसकी प्रवृत्ति है वो उसकी क्या हो जाएगी, समाप्त हो जाएगी और सामूहिक क्रियाकलाप में भाग लेने लग जाएगा। तो नंबर 2 इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न 9वां आपकी स्क्रीन पर। कुछ बालक पुस्तकीय ज्ञान जल्दी सीख लेते हैं, कुछ व्यावहारिक ज्ञान प्राप्त करने में कुशल होते हैं, यह विभेद कहलाता है। क्या है भाई प्रश्न? अच्छा प्रश्न है। क्या कह रहा है कि कुछ बालक पुस्तकीय ज्ञान जल्दी सीखते हैं जबकि कुछ बालक व्यवहारिक ज्ञान जल्दी सीखते हैं। ठीक है, यह विभेद कहलाता है। तो ध्यान रखना यह विभेद कौन सा कहलाता है? मूल प्रवृत्ति का विभेद कहलाता है। कौन सी प्रवृत्ति का विभेद कहलाता है? ये मूल प्रवृत्ति का भेद ये कहलाता है। तो आपको बिल्कुल यहाँ पर ध्यान रखना है, ये सारे जो ऑप्शन है मूल प्रवृत्ति से बेस्ट नहीं है, इसलिए राइट आंसर इसका क्या है? मूल प्रवृत्ति। अर्थात एक बालक पुस्तकीय ज्ञान को जल्दी सीखता है जबकि एक क्या है, उसी ज्ञान कुछ व्यवहारिक ज्ञान उसको प्राप्त करने में कुशल होते हैं। तो ये किससे संबंधित है? मूल प्रवृत्तियों से संबंधित है। ठीक है मित्रों, तो अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। नंबर 10वां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर देखें आप। यदि दो छात्रों के मध्य किसी समस्या के संदर्भ में दो छात्रों के मध्य भाई क्या हो रहा है, किसी समस्या के संदर्भ में विवाद उत्पन्न हो जाता है, आप क्या निर्णय लेंगे? तो देखो, आप छात्र को यथेष्ट उत्तर देकर संतुष्ट करेंगे तथा विवाद शांत करेंगे। आप उन्हें प्रधानाचार्य कक्ष में भेज देंगे। आप यदि समस्या का निदान तत्काल नहीं कर पाते हैं तो अगले दिन बुलाएंगे। आप उन्हें शारीरिक दंड का भय देकर शांत करेंगे। यह शांत है, थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक है, शांत करेंगे। तो यहाँ पर जो आंसर सही है वो नंबर 1 है। क्यों है आंसर सही? देखो इसको पढ़ो। आप छात्रों को यथेष्ट उत्तर अर्थात जैसे वह चाहता है उसको उत्तर देंगे और संतुष्ट करेंगे तथा विवाद को शांत करेंगे। तो ये सब में सबसे बेस्ट आंसर है, इसलिए राइट आंसर कौन सा है? नंबर 1। ठीक है मित्रों, तो अगर आपको क्लास पसंद आ रही है तो लाइक करें और साथ के साथ कमेंट्स भी आप ज़रूर करें क्लास को देखने के बाद नीचे कमेंट्स बॉक्स में। 11वां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर भाई आ चुका है। आचरण संबंधी जटिलता को दूर करने में सहायता किस विधि से की जा सकती है? कौन सी संबंधी जटिलता आ रही है भैया? आचरण संबंधी जटिलता आ रही है। किससे संबंधित आचरण संबंधी जटिलता आ रही है, उसको दूर करने में किसकी सहायता किस विधि से की जाती है? तो आपको पता है जब भी कोई कठिनाई आती है तो सबसे पहले क्या होता है, उसका निदान होता है, उसके बाद में क्या होता है, उपचार होता है। तो यहाँ उपचारात्मक विधि दी हुई है, इसलिए आंसर क्या हो जाएगा इसका, राइट आंसर उपचारात्मक विधि हो जाएगा, क्योंकि निदान के माध्यम से कारणों को जानेंगे और लास्ट में कारणों को जानने के बाद उपचारात्मक विधि से उस समस्या का क्या कर देंगे, समाधान कर देंगे, अर्थात समस्या को क्या कर देंगे, दूर कर देंगे। इसलिए राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, पहला उपचारात्मक विधि। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर। मित्रों, जो क्लास लाइव भी देखना चाहते हैं प्रतिदिन 6 से 7 आप लाइव आ सकते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, और इससे संबंधित प्रत्येक टॉपिक से संबंधित अलग अलग क्लास देखने के लिए ग्रीन बोर्ड पर तो आप भी चैनल से सब्सक्राइब होकर लाइव क्लास हमारी वहाँ भी देख सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब आप ज़रूर कर लें, साथ ही साथ चैनल को शेयर भी करें ताकि सभी लोगों तक ये सूचना पहुँचे। शैक्षिक प्रक्रिया के प्रमुख 3 अंग हैं। कौन कौन से भाई शैक्षिक प्रक्रिया के 3 अंग बताए हैं यहाँ पर? तो देखो, उद्देश्य, शिक्षक मूल्यांकन, विद्यालय समुदाय व सरकार, उद्देश्य अध्ययन अध्यापन परिस्थितियाँ और शिक्षण मूल्यांकन, शिक्षण प्रक्रिया मूल्यांकन पाठ्यक्रम। तो थोड़ा दोस्तों यहाँ थोड़ी सी टाइपिंग मिस्टेक हुई है, ये तीसरा वाला ऑप्शन इसमें सही है। इसमें आप लास्ट में एक शब्द और जोड़ें, मूल्यांकन। कौन सा शब्द जोड़ लें, मूल्यांकन आप शब्द जोड़ेंगे तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, नंबर 3 इसका आंसर हो जाएगा। क्योंकि उद्देश्यों, सबसे पहले उद्देश्य निर्धारित किए जाते हैं, उसके बाद में अध्ययन अध्यापन परिस्थितियाँ अर्थात जो भी शिक्षण से संबंधित जो क्रियाएं हैं वो सारी निर्मित की जाती है, और उसके बाद अंत में क्या किया जाता है, मूल्यांकन किया जाता है। तो नंबर 3 ऑप्शन इसमें सही है, क्योंकि लेकिन आपको क्या करना है, इस ऑप्शन से मूल्यांकन शब्द को और जोड़ना है। यहाँ थोड़ी सी टाइपिंग मिस्टेक हुई है, किसी कारण से यहाँ मूल्यांकन लिखने में नहीं आ पाया। ठीक है, तो आप मूल्यांकन जोड़े और आंसर क्या लगा लें, नंबर 3 इसका आप आंसर लगा लें। ठीक है, अगले प्रश्न की चर्चा कर लेते हैं। 13वां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर मित्रों आ चुका है। प्रश्नों को मैं प्रयास ही करता हूँ अच्छे प्रश्न आपके लाऊं सामने ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट मिले। प्रश्न है अगला, कक्षा शिक्षण में बालकों को प्रेरित करते समय किस बात का ध्यान रखना चाहिए, किस बात का ध्यान रखना चाहिए? तो देखो, बालक से कठिन अभ्यास करवाना, सभी बालकों को समान रूप से शिक्षा देना, बालकों में आत्मविश्वास की भावना विकसित करना और बालकों के अधिकाधिक कमियों को ढूंढना। तो प्रेरित करने हैं तो प्रेरित करने इसमें सबसे महत्वपूर्ण भूमिका किसकी होनी चाहिए? आत्मविश्वास की। अर्थात जब बालक प्रेरित हो जाता है तो उसमें क्या बढ़ जाता है? आत्मविश्वास की भावना उसमें विकसित हो जाती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा भैया? नंबर 3 इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न की चर्चा हम कर लेते हैं। 14वां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। मित्रों, अगर क्लास पसंद आ रही है तो लाइक करें और साथ के साथ कमेंट्स भी करते रहें आपकी आपको कौन सा उत्तर सही लग रहा है। कमेंट्स करना ज़रूरी है, तभी आपको अपना आकलन हो सकता है। देखो भाई, अगला प्रश्न, निम्न में से किसी शिक्षक द्वारा कक्षा कक्ष में की गई प्रक्रिया नहीं है। अर्थात कौन सी प्रक्रिया नहीं है जो शिक्षक कक्षा कक्ष में नहीं करता। देखो, पहला ऑप्शन से पाठ्य वस्तु का सुव्यवस्थित रूप से विस्तारित करना, पढ़ाते समय छात्रों से बार बार पूछना, छात्रों को सामाजिक अध्ययन से जुड़ी समस्याओं को समझाने के लिए क्षेत्र भ्रमण करवाना, छात्रों को सम्मुख शिक्षण कार्य के दौरान आने वाली समस्याओं को दूर करना। तो भैया इसमें पूछा है क्या नहीं, नहीं को अंडरलाइन करेंगे, नहीं को आधार बनाकर आंसर देंगे। तो देखो, जब शिक्षण कक्षा में वो शिक्षक कक्षा कक्ष में क्या करा रहा है, शिक्षण कार्य करा रहा है, तो देखो वहाँ पर एक शब्द यहाँ दिया है भ्रमण। तो कक्षा कक्ष से बाहर वो भ्रमण के लिए जाएगा तो ये कक्षा कक्ष से संबंधित तो नहीं है, इसलिए ये प्रक्रिया नहीं पूछा है, इसलिए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? नंबर 3 आंसर हो जाएगा क्या? छात्रों को सामाजिक अध्ययन से जुड़ी समस्याओं को समझाने के लिए क्षेत्र भ्रमण करवाना। तो बिल्कुल क्षेत्र भ्रमण करवाना सामाजिक विज्ञान के लिए अच्छा है, लेकिन यहाँ पर पूछा है नहीं कि कौन सी शिक्षक कक्षा कक्ष में उस क्रिया को नहीं है। शिक्षक जो कक्षा कक्ष में की गई प्रक्रिया वो नहीं है, तो कक्षा कक्ष में भ्रमण कैसे हो सकता है? ये नहीं हो सकता, इसलिए राइट आंसर क्या हो जाएगा? नंबर 3 इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, पढ़ें और कमेंट्स में कमेंट्स करें कि इसका आंसर क्या है। यदि प्रश्न क्या है, यदि शिक्षा को व्यवसायोन्मुखी बनाया जा सके तो क्या होगा भाई? छात्रों में अध्ययन के प्रति रुचि वृद्धि होगी, बेरोजगारी में कमी होगी, समय और धन का सदुपयोग होगा, राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में सुधार होगा। तो निश्चित रूप से इसका आंसर क्या हो जाएगा? नंबर 1, क्योंकि जब व्यवसायोन्मुखी बनाया जाएगा तो निश्चित रूप से छात्र क्या लेंगे, उसमें रुचि लेंगे। कैसे लेंगे कि शिक्षक को व्यवसाय के लिए इसको लिए करना पड़ेगा, तो शिक्षक अपने व्यवसाय को और बढ़ाने के लिए अच्छा अच्छा सा प्रयास करेगा, और जब अच्छा प्रयास करेगा तो अध्ययन में छात्रों की क्या होगी, उसमें रुचि बढ़ जाएगी। इसलिए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? नंबर 1 राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न 16वां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आप देखें, राष्ट्र का निर्माण सर्वाधिक प्रभावी अभिकरण है। राष्ट्र निर्माण का सर्वाधिक प्रभावी अभिकरण है कौन सा भाई? राजनेता और उनकी राष्ट्रीय नीतियाँ, शिक्षक वर्ग का उच्च व्यक्तित्व, माता पिता एवं गृह वातावरण के मूल्य, जनसंचार माध्यम में नवीन ज्ञान का विस्फोट। तो निश्चित रूप से यहाँ पर राष्ट्र निर्माण का कार्य कौन करता है? शिक्षक ही करता है। शिक्षक को राष्ट्र का निर्माता कहा जाता है, आप सभी जानते हैं। और जब शिक्षक का व्यक्तित्व उच्च होगा तो निश्चित रूप से उसकी ख्याति चारों तरफ फैलेगी और वह क्या करेगा? राष्ट्र का निर्माण करेगा, देश का विकास करेगा, बालकों का सर्वांगीण विकास करने में अपनी सहायता देगा। अगला प्रश्न 17वां आपकी स्क्रीन पर भाई, पढ़ें अच्छे से और कमेंट्स करके बताएं इसका आंसर क्या है।
छात्रों के मूल्यांकन को तभी माना जा सकता है जब क्या है भाई, देखो छात्रों के मूल्यांकन को व्यापक तभी माना जा सकता है जब कब सभी उद्देश्यों को मूल्यांकित किया जाए, छात्रों के व्यक्तित्व के सभी पक्षों का मूल्यांकन किया जाए, पाठ्यक्रम की प्रत्येक विषय वस्तु का मूल्यांकन किया जाए, सभी अध्यापकों द्वारा प्रत्येक छात्र का मूल्यांकन किया जाए। कौन सा आंसर इसमें सही है? प्रश्न को दोबारा पढ़ लें। छात्रों के मूल्यांकन को व्यापक तभी माना जा सकता है कब सभी उद्देश्यों को मूल्यांकित किया जाए, छात्रों के व्यक्तित्व के सभी पक्षों को। तो बिल्कुल ये आंसर इसका हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर व्यापक शब्द का प्रयोग किया गया है, यहाँ पर देखो व्यक्तित्व के सभी पक्ष को मूल्यांकन किया जा रहा है, इसलिए राइट आंसर इसका कौन सा होगा? नंबर 2 इसका राइट आंसर होगा। अगले प्रश्न की चर्चा मैं आपसे करता हूँ। 18वां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है मित्रों। 18वां प्रश्न क्या कह रहा है, पढ़ लें प्रश्न को एक बार। 18वां प्रश्न कह रहा है कि बालकों में सामाजिकता के गुण के विकास का भार विद्यालयों पर आ पड़ा है क्योंकि माता पिता व्यवसायरत होते हैं, सीमित परिवार का होना, एकाकी रहने की प्रवृत्ति और ज्ञात नहीं। प्रश्न को दोबारा पढ़ें समझने के लिए। बालकों में सामाजिकता के गुण के विकास का भार विद्यालयों पर आ पड़ा है। क्यों आ पड़ा है? क्योंकि एकाकी रहने की जो प्रवृत्ति है वो बढ़ गई है। कैसी हो गई है? बालकों की एकाकी रहने की प्रवृत्ति बढ़ गई है, इसलिए विद्यालय में सामाजिकता के गुण विकास का भार विद्यालयों पर आ पड़ा है कि सामाजिकता का जो विकास होगा वो विद्यालयों में हुआ, इसलिए भार किस पर आ चुका है? वो विद्यालयों पर आ चुका है। अभी तक भी चैनल किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया, लाइक नहीं किया तो जरूर कर लें मित्रों। नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करते रहें प्रश्नों के उत्तर आप। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर देखें भाई क्या है, वस्तुनिष्ठ परीक्षा का दोष आपको बताना है। वस्तुनिष्ठ परीक्षा का दोष कौन सा है ये आपको बताना है। तो देखो वस्तुनिष्ठ परीक्षा का दोष कौन सा है। अनुमान लगाने की प्रवृत्ति को जन्म मिलता है, वस्तुनिष्ठ परीक्षण पत्रक के निर्माण में अधिक समय तथा श्रम लगता है, दोष बताना है, गुण नहीं बताना, ध्यान रखना। मौलिक चिंतन, अभिव्यक्ति क्षमता तथा कल्पना शक्ति की जांच नहीं हो पाती है। बिल्कुल ये बिल्कुल सही है यहाँ पर। क्यों सही है? देखो क्योंकि जो वस्तुनिष्ठ परीक्षा होती है उसमें तो केवल हमें ABCD में आंसर देना है, अर्थात वन वर्ड में आंसर देना है, तो उसमें ना तो कोई मौलिक चिंतन होता है, ना हम कोई किसी प्रकार की अभिव्यक्ति वहाँ कर सकते हैं, ना किसी प्रकार की कल्पना शक्ति की वहाँ जांच होती है। वहाँ तो जो आंसर है उसका फिक्स ही आंसर उसको हमें बताना है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? नंबर 3, क्योंकि इसमें पूछा गया है दोष। ठीक है, तो मित्रों आज का हमारा अंतिम प्रश्न है। अंतिम प्रश्न को पढ़ने से पहले आप क्लास को जरूर बताएं कि आपको क्लास कैसी लगी है, उसके लिए नीचे आप कमेंट्स करें, लाइक करें, जो विद्यार्थी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें और शाम को 6 से 7 लाइव क्लास आप हमारी देख सकते हैं। सामाजिक अध्ययन की विशेषता है, कौन सी सामाजिक अध्ययन की विशेषता है वो आपको बतानी है। देखो इसमें मानव जीवन की प्रधानता दी गई है, बिल्कुल सही है। यह अर्थशास्त्र, नागरिक शास्त्र, इतिहास, भूगोल का संघ है, बिल्कुल सही है। वह व्यक्ति समूह के सामंजस्य को स्थापित करता है, ये भी बात सही है। तो सभी सही है, तो आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी आंसर हो जाएगा। ये हमारे 20वें प्रश्न का आंसर था दोस्तों। तो आपको क्लास अच्छी लगी है तो क्लास को ज़रूर आप लाइक करें। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आप सभी को सूचना दे दूं, शाम 6 से 7 हम लाइव क्लास आते हैं और साथ के साथ NCERT books SST को भी हम पढ़ते हैं। अगर आप इन सभी सुविधाओं का लाभ लेना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्रों को शेयर करें ताकि सभी लोग इसका फ़ायदा ले सके। आप सभी ने क्लास को देखा, आप सभी का मित्रों बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.